नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है। BA part वन वाले छात्र कृपया ध्यान दें, आपके लिए ये वीडियो स्पेशल है। आज चैप्टर नंबर वन हम पढ़ाने जा रहे हैं। Chapter one one two three four सभी चैप्टर को बारीकी से पढ़ाएंगे। सब्जेक्टिव objective सभी क्वेश्चन करवाएंगे, जो वही क्वेश्चन करवाएंगे जो आपके एग्जाम में बनने वाले हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और कॉपी कलम लेके बैठ जाए। यदि कॉपी कलम पास में नहीं है तो स्क्रीनशॉट लेते जाए। आपको पीडीएफ मिल जाएंगे टेलीग्राम में, वहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन आंसर आपको वीडियो में ही बताया जाएगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। और सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार-बार आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं और बहुत सारे university में क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं राजनीति विज्ञान chapter number one BA part one, और ये video नंबर थ्री है, लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर वन और टू आप लोग अवश्य देखें, ठीक है। इसे देखने के बाद परीक्षा में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं बनेंगे, इसलिए आपको सभी लेक्चर बारीकी से देखना है और कॉपी कलम लेके बैठ जाइए। यदि आप कॉपी कलम लेके नहीं बैठे हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और नए हैं तो SUBSCRIBE कर ले, क्योंकि आज हम objective करा रहे हैं, आने वाले वीडियो में सब्जेक्टिव भी कराएंगे और सभी सब्जेक्ट को कवर करते जाएंगे। और जो भी सब्जेक्ट का नोट चाहिए कमेंट करते जाइए। तो और Target With Shivam को आप सभी SUBSCRIBE कर लीजिए, ठीक है। तो देखते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। राजनीति विज्ञान का आधुनिक उपागम है। राजनीति विज्ञान का आधुनिक उपागम है फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा व्यवहारवादी उपागम। ओके, तो आप लोग नोट्स करते चले ताकि आपको याद करने में परेशानी ना हो। आप पीडीएफ लेते हैं तो फिर याद करने में परेशानी होगी। पीडीएफ भी ऐसे मिल जाएगा टेलीग्राम लिंक में, तो आप लोग टेलीग्राम से पीडीएफ ले सकते हैं, लेकिन वीडियो को लास्ट तक देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। ये सारे क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। आधुनिक राजनीति विज्ञान के अनुसार राजनीति शास्त्र का किसका अध्ययन करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है, संप्रभुता, राज्य, कानून, उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आधुनिक राजनीति विज्ञान के अनुसार राजनीति शास्त्र किसका अध्ययन करता है? तो संप्रभुता का करता है, राज्य का करता है, कानून का करता है, तो उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक राजनीति विज्ञान का लक्ष्य लक्षण नहीं है। तो आधुनिक अभी जो राजनीति विज्ञान हम लोग पढ़ रहे हैं उसका क्या लक्षण इसमें नहीं है? तो आप लोग गौर कर सकते हैं यहाँ पे, आदर्शवादी बल, अंतानुशासनात्मक दृष्टिकोण, अनुभावात्मक फ्रेंड्स, इसके बाद आदर्शवादी अध्ययनों पर बल। तो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आदर्शवादी अध्ययनों पर बल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं प्यारे दोस्तों। ये क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार बार आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं, इसलिए मैंने इसे वी वी आई कर दिया है, ठीक है। तो आप लोग इसे अवश्य नोट्स कर ले। राज्य का विकास हुआ है, हुआ निर्माण नहीं, यह कथन किसका है? राज्य का जो है विकास हुआ है बल्कि निर्माण नहीं, यह कथन किसका है? तो ये कथन हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा स्पेंसर। स्पेंसर ने कहा था राज्य का विकास हुआ है, निर्माण नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग। ये भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आप कई सारे, बहुत सारे university में बार बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। ऐसा नहीं कि आप ही के university पे पूछा गया, बहुत सारे university में पूछे गए हैं। राजनीति, राजनीति कब, कहाँ, कैसे प्राप्त हो, ये किसने कहा? तो इसका आंसर हो जाएगा प्यारे दोस्तों H D Lasswell, option number C. H D Lasswell ने कहा था, इस ये कथन दिया था, राजनीति कब, कहाँ और कैसे प्राप्त हो, एच डी लॉसवेल। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ओके, तो लिख लीजिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीति, राजनीति विज्ञान इतिहास का कल है और इतिहास राजनीति विज्ञान की जड़ है, ये कथन किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा आर एन गिलक्राइस्ट का। ठीक है, तो इसके बाद जे आर सीले का, विलोबी का, लॉर्ड एक्टन का। तो जे आर सीले साहब ने option number B friends, option number B, option number B है, option number B J R Seeley. Okay, J R Seeley साहब ने ये कथन दिया था। ठीक है, तो आप लोग याद कर सकते हैं, इसे कमेंट भी करें जो जिसका आंसर आता हो। पॉलिटिक्स किसकी रचना है, ये क्वेश्चन कई बार पूछे भी गए हैं। पॉलिटिक्स किसकी रचना है, तो इसका आंसर हो जाएगा महान अरस्तु की रचना है। अरस्तु का बहुत बड़ा देन है इस सब्जेक्ट में। ठीक है, तो option number B. Okay, next question है कि ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया क्योंकि मैंने यहाँ वीवीआई, जिस क्वेश्चन में वीवीआई कर देते हैं वो आप लोग गौर कीजिएगा क्योंकि इस बहुत सारे university में पूछे गए और बार बार पूछे गए। किसने कहा कि राजनीति विज्ञान के विज्ञान होने की बात तो बहुत दूर है, ये कलाओं में भी एक पिछड़ी कला है। तो बहुत ही लाजवाब बात कहा है इसमें। इसका आंसर हो जाएगा अरस्तु, रूसो, मॉटलैंड, बकल। ठीक है, तो बक option number D friends, option number D Buckle ने कहा कि राजनीति विज्ञान के विज्ञान होने की बात तो बहुत दूर है, कलाओं में भी एक पिछड़ी कला है। मतलब ये जो है ना, इसको नीच भावना से देखा है बकल ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही वीवीआई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नगर राज शब्द का प्रयोग किसके लिए होता है? नगर राज का प्रयोग किसके लिए होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड, प्राचीन यूनानी राज्य के लिए, संघीय राज्य के लिए, आधुनिक युग के छोटे राज्य के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा प्राचीन यूनानी राज्यों के लिए जो है नगर राज शब्द का प्रयोग होता है। और ये भी भी इसलिए कि कई सारे university में पूछे गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीति संभव प्राप्ति की कला है, ये अगले सर्वोत्तम की कला है, ये कथन किसका है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑटो वान बिस्मार्क ने कहा था, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं, ये किसने कहा कि, कि सच्ची राजनीति इतिहास का दर्शन है? ये किसने कहा कि सच्ची राजनीति इतिहास का दर्शन है? तो option number D friends H J Laski ने कहा था कि सच्ची राजनीति इतिहास का दर्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, यह किसने कहा कि राजनीति विज्ञान ऋतुशास्त्र की तरह है कि विज्ञान है? ऋतुशास्त्र का मतलब यह होता है जैसे कि अभी सावन चल रहा है तो कुछ दिन बाद जो ठंडी का मौसम, गर्मी का मौसम, तो ये ऋतु ऋतुशास्त्र में ही इसका अध्ययन कर सकते हैं। इसी प्रकार राजनीति विज्ञान को भी जो है ऋतुशास्त्र के ही तरह माना गया है। तो इसका आंसर ये कथन दिया था, इसका आंसर हो जाएगा <clears throat> इसका आंसर हो जाएगा ये किसने सच्ची सर्वोत्तम कला है? तो H D option number A friends H T Buckle ने ये कथन दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि ये किसने कहा कि राजनीति विज्ञान समाज विज्ञान का वो भाग है जो राज्य की नींव और शासन के सिद्धांतों की व्याख्या करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पॉल जेनेट, यानी कि friends option number D Paul Janet ने ये कथन दिया था, इसकी व्याख्या करी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन राजनीति विज्ञान के अध्ययनों की पद्धति है? निम्नलिखित में से कौन राजनीति विज्ञान के अध्ययनों की पद्धति है? तो इसका आंसर हो जाएगा कौन कौन पद्धति है, तो पहला देख लेते हैं सद-, सदृ-, सदृश्यात्मक पद्धति, ये तो होना ही चाहिए। इसके बाद आगमनात्मक पद्धति या व्यक्तिमूलक पद्धति, ये भी इसमें आता है, ठीक है। निगमनात्मक पद्धति, मतलब ऑप्शन नंबर डी फ्रेंड्स उपरोक्त सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन राजनीति विज्ञान की पर्यवेक्षणात्मक पद्धति का प्रबल समर्थक करता है? तो कौन इसका समर्थक करता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, सबसे पहले क्या है, बर्कर, लॉस्की, बर्कर, लॉस्की, इसके बाद दिया है अगस्त कॉम्टे, लॉर्ड ब्राइस। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D friends, Lord Bryce ने प्रबल समर्थक करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन फ्रेंड्स, ये कथन किसका है कि राजनीति विज्ञान समाज विज्ञान का वह अंग है जिसमें राज्य और सरकार के सिद्धांतों पर विचार किया जा सकता है? तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओगे, ठीक है। इसका आंसर हम नहीं देंगे, नेक्स्ट वीडियो में देंगे, तो आप लोग कमेंट में अवश्य कमेंट करके बताएं, ठीक है। हम, मुझे इंतजार रहेगा आप लोगों को कमेंट का, तो कमेंट अवश्य करें, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, और यदि नए तो SUBSCRIBE कर लें क्योंकि यहाँ पे सभी सब्जेक्ट के तैयारी बिल्कुल मुफ्त में करवाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनीति विज्ञान की अध्ययन पद्धतियों में अग-, अगनात्मक पद्धति का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, B friends, Walker का संबंध अगनात्मक पद्धति का संबंध है राजनीति विज्ञान से, ये वार्कर ने कहा था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 18 है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसने राज्य को एक निश्चित भूभाग के राजनीतिक दृष्टि से संगठित लोक के रूप में परिभाषित किया? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा friends, Bluntschli. Okay, next question है क्वेश्चन नंबर 19, राजनीति विज्ञान की परिभाषा राज्य के विज्ञान के रूप में की जा सकती है, ये किसने कहा? तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा गवर्नर ने, ठीक है, गवर्नर ने नहीं, गे-, गेटलर ने। Okay, sorry sorry friends, option number C, क्योंकि यहाँ पे हम थोड़ा क्वेश्चन में सोचने वाली बात ये थी कि राजनीति विज्ञान की परिभाषा राज्य के विज्ञान के रूप में की जा सकती है, ये किसने कहा था? तो गेटलर ने यह कथन दिया था, option number C friends. Okay, next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं और बहुत सारे university में भी पूछे गए हैं और बार-बार पूछे गए हैं ये क्वेश्चन। तो जब मैं तो क्वेश्चन है, जब मैं राजनीति विज्ञान में शीर्षक के अंतर्गत परीक्षा प्रश्नों को देखता हूं तो मुझे प्रश्नों के प्रति वरन शीर्षक के प्रति खेद होता है, ये किसने कहा? तो ये क-, कहा है Maitland friends, option number C Maitland. Okay, Maitland. Question number twen-, 21 देख लेते हैं, किसने कहा कि निश्चित भूखंड में कानून के लिए संगठित, संगठित जाति ही राज्य है? तो मैकियावेली, मैकियावेली ने कहा या किसने कहा? तो देखना है मुझे किसने कहा, तो वेफर, बोंदा, वुड्रो विल्सन। तो Woodrow, Woodrow option number D friends, Woodrow Wilson ने कहा था कि निश्चित भूखंड में कानून के लिए संगठित जाति ही राज्य है। तो किसने कहा? वुड्रो विल्सन। तो ओके, इसके बाद हम लोग बार-बार रिवाइजिंग भी करेंगे इस क्वेश्चन को क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे भी गए हैं, ये बार-बार कर रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर 22 जो है वो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत सारे university में पूछे गए, ना कि आपके ही university में, बहुत सारे university में। ये किसने कहा कि राजनीति अवांछितों की शरण स्थली है, मतलब ये अवांछितों, अवांछित, वांछित नहीं, अवांछितों की सरल स्थली है, ठीक है। तो <clears throat> बहुत अच्छी बात भी कही है इसमें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फ्रेंड्स, अरस्तु ने कहा था कि राजनीति जो है अवांछितों की शरण स्थली है। ये बार बार क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम में, ठीक है। सॉरी फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा, हम आप लोगों से सॉरी बोल रहे हैं, जॉन बर्नार्ड शॉ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। ये किसने कहा कि राजनीति अवांछितों का शरण स्थली है? जॉन बर्नार्ड शॉ, ओके। तो सॉरी, इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, ठीक है। किसने राजनीति को अधिपति विज्ञान की संज्ञा दी? तो ऑप्शन नंबर सी अरस्तु ने दी है, ठीक है, अधिपति विज्ञान की संज्ञा दी है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, किसका कहना है कि राज्य परिवार का विस्तार है? राज्य जो है वो परिवार का विस्तार है, जो परिवार विस्तार होता है वो राज्य का ही कहीं ना कहीं हिस्सा है, ठीक है। तो राज्य परिवार का विस्तार है और इसका आंसर हो जाएगा अरस्तु, ऑप्शन नंबर सी फ्रेंड्स, अरस्तु ने कहा था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये किसका कथन है कि राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित विद्या है? तो ये सरकार से कहीं ना कहीं संबंधित विद्या है और <clears throat> ये इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी फ्रेंड्स, लीकॉक ने कहा था ये सरकार से संबंधित विद्या है, विद्या विज्ञा यानी कि विद्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं प्यारे दोस्तों, पावर नामक पुस्तक लिखी गई है किसके द्वारा? तो पावर नामक पुस्तक जो है वो लिखी गई थी बर्ट्रेंड रसेल द्वारा, option number C friends, okay. Next question है, निम्न में से कौन, किसने ये कहा कि राज का एक दिन लोप हो जाएगा? राज का एक दिन लोप हो जाएगा, तो option number D friends Bentham ने कहा था, ठीक है, बेंथम ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने ये कहा कि नगर की स्थापना भूमि के बिना संभव है, परंतु ईश्वर में विश्वास के बिना राज की स्थापना नहीं हो सकती? बहुत ही खूबसूरत बात कही है इसने। निम्नलिखित निम्न में से किसने कहा कि एक नगर की स्थापना भूमि के, यानी कि एक नगर की जब हम स्थापना करेंगे तो भूमि के बिना संभव है, परंतु ईश्वर में विश्वास के बिना राज्य की स्थापना नहीं हो सकती। यदि आप ईश्वर में विश्वास करके राज्य की स्थापना कर रहे हैं तो उनकी राज्य की स्थापना बिल्कुल नहीं हो सकती। तो ये बड़ी बात option number B friends Plutarch ने कहा था, ठीक है, प्लूटार्क ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने ये कहा कि राज्य कार्मिक विकास से उदित एक ऐतिहासिक संस्था है? राज्य कार्मिक विकास की एक ऐतिहासिक संस्था है, तो इसका आंसर हो जाएगा Option number C friends, governor ने कहा था। ठीक है, राज्य विकास एक ऐतिहासिक संस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनीतिक शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो ये आप सभी को पता होगा, यदि पता नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और यदि पता है तो आंसर भी कमेंट करें। हम नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर बताएंगे, तो आप लोग SUBSCRIBE कर ले। आपको इस चैनल के माध्यम से BA, B S C, B Com honours subsidy के सभी सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जाती है, सब्जेक्टिव objective, ओके। और हम टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए, वहाँ से आपको सारे वीडियो के पीडीएफ मिलेंगे, लेकिन वहाँ पे आंसर नहीं दिया रहेगा, क्वेश्चन दिया रहेगा, तो आंसर के लिए आपको वीडियो पे आना ही होगा। Thanks for watching, bye bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।